अरे स्ट्रॉ तो बिना छुए ही घूम रही है, कितनी अच्छी बात है। अरे अरे ये तो हाथ से भी चलती है और वो भी बिना टच किए हुए। अरे ये बलून तो दीवार पर ऐसे ही चिपक गए बिना किसी गोंद या टेप के। आप जानना चाहते हैं ये कैसे होता है? तो आइए। Take two straws and rub them well with a piece of cloth. दो स्ट्रॉ लें और उन्हें कपड़े से अच्छी तरह रगड़ लें। Put a straw on the cap of bottle. एक स्ट्रॉ को बोतल के ढक्कन पर रख दें। Now bring the other straw close to this straw. अब दूसरी स्ट्रॉ को बोतल के ऊपर रखी स्ट्रॉ के पास लाएं। Make sure that the two straw do not touch each other. ध्यान रखें कि दोनों स्ट्रॉ एक दूसरे को ना छुएं। Note the direction of movement. Straw के घूमने की दिशा पर नज़र रखें कि ये किस दिशा में घूम रही है। Now bring your hand close to straw. अब अपना हाथ स्ट्रॉ के पास लाएं। And note the direction of movement. और स्ट्रॉ की गति की दिशा पर ध्यान दें। Let's understand the logic behind it. आइए इसके पीछे का कारण जानें। एक्टिविटी में दोनों स्ट्रॉ पर एक जैसा चार्ज था, यानी दोनों एक जैसे आवेश से आवेशित थीं, तो पास आने पर एक दूसरे को रिपेल यानी प्रतिकर्षित करती हैं। परंतु हाथ जो कि अनचार्ज्ड अनावेशित है, वह स्ट्रॉ के पास आता है तो स्ट्रॉ को अट्रैक्ट करता है, आकर्षित करता है। Children, the same science is used in a plastic scale and pieces of paper. बच्चों, यही विज्ञान एक प्लास्टिक के स्केल और कागज़ के टुकड़ों के साथ यूज होता है।
Make some small pieces of papers. कागज़ के छोटे छोटे टुकड़े कर लें। Now rub the plastic scale with your dry hair. अब प्लास्टिक के स्केल को अपने सूखे बालों से रगड़ें। It make the scale charged. इससे स्केल आवेशित हो जाता है। Now bring it close to paper pieces. अब इसे कागज़ के टुकड़ों के पास लाएं। It will attract them. ये उन्हें अपनी ओर खींच लेता है, आकर्षित कर लेता है। Because scale is charged and paper pieces are uncharged. क्योंकि स्केल आवेशित है और कागज़ के टुकड़े अनावेशित हैं। Rub a balloon on a cloth. एक गुब्बारे को कपड़े पर रगड़ें। Rubbing makes the balloon charged. रगड़ने पर गुब्बारा आवेशित हो जाता है। If you bring it close to a wall. अगर आप इसे दीवार के पास लाएंगे, it attracts the wall. ये दीवार को अपनी ओर आकर्षित करता है। And got attached with it. और इसके साथ चिपक जाता है। It looks just like a magic. ये बिल्कुल एक जादू की तरह लगता है। अ मैजिक ऑफ साइंस, विज्ञान का जादू। So get ready and you also do this magic. तो तैयार हो जाओ और आप भी इस जादू को करके दिखाओ। A straw is said to have acquired electrostatic charge after it has been rubbed with a piece of cloth. कपड़े से रगड़ने पर स्ट्रॉ में स्थिर वैद्युत आवेश आ जाता है। The force exerted by a charged body on another charged or uncharged body is known as electrostatic force. एक आवेशित वस्तु द्वारा दूसरी आवेशित अथवा अनावेशित वस्तु पर लगाया हुआ बल स्थिर वैद्युत बल कहलाता है। This force comes into play even when the bodies are not in contact. So we can say the electrostatic force is an example of non-contact force. यह बल तब भी लगता है जब वस्तुएं एक दूसरे के संपर्क में ना भी हों। अतः हम कह सकते हैं कि स्थिर वैद्युत बल एक असंपर्क बल भी है। Students, it means same charge repel each other. बच्चों, इसका अर्थ है एक जैसे आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं। And opposite charges attract each other. और विपरीत आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। Charged and uncharged body also attract each other. आवेशित और अनावेशित वस्तुएं एक दूसरे को आकर्षित करती हैं।
Straw gets negative charge on rubbing with cloth. Straw को कपड़े पर रगड़ने पर उसमें ऋणात्मक आवेश आता है। We will know about positive and negative charges in our next videos. धनात्मक और ऋणात्मक आवेशों के बारे में हम अगले वीडियो में जानेंगे।